वेल, तो दोस्तों अगर आप नहीं जानते हो आपका जो ये आधार कार्ड है उसमें कौन सा नंबर रजिस्टर्ड है, कौन सा नंबर ऐड है, तो आप बिल्कुल ही सही जगह पे आए हो। Because दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा किस तरह से आप बहुत ही एक सिंपल वे, बिल्कुल से एक आसान तरीके से किस तरह से जान सकते हो विदाउट कोई ओटीपी, विदाउट कोई वेरिफिकेशन आपका जो ये आधार कार्ड है उसमें कौन सा नंबर रजिस्टर है, कौन सा नंबर आपने इसमें ऐड किया है। तो ये बहुत ही एक यूजफुल आपके लिए वीडियो होने वाली है। बट वीडियो स्टार्ट होने से पहले हर बार की तरह मैं एक ही चीज़ रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को आप स्किप मत करना। वीडियो को अगर स्किप करोगे तो आपका ये शायद प्रॉब्लम सॉल्व ना हो पाए, तो बाद में मुझे आप कमेंट करके मत बताना कि ये प्रॉब्लम्स आ रही है, ये प्रॉब्लम्स आ रही है। तो चलिए कर लेते हैं वीडियो को फटाफट start without wasting a second.
दोस्तों तो सिंपली से मैं आज का अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पे। चलिए आप नेक्स्ट देख लेते हैं किस तरह से हम चेक कर सकते हैं कि हमारा जो ये आधार कार्ड है इसमें कौन सा नंबर रजिस्टर है या फिर कौन सा नंबर एडिट है। तो उसके लिए सिंपली से आप गूगल भी खोल सकते हो या फिर आप क्रोम ब्राउजर भी आप सर्चिंग के लिए खोल सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट आपको सर्च बार पे क्लिक करना है एंड सिंपली से आपको यहाँ पर लिखना होगा U I D A I लिख के सिंपली से आपको यहाँ पे सर्च कर देना होगा। सर्च करने के बाद यहाँ पे जो सबसे पहला आपके सामने एक वेबसाइट खुल के आएगी U I D A I, simply से आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। तो सिंपली से आपको करना क्या है, सिंपली से आपको थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद सिंपली से आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा आधार सर्विस, उसके जस्ट नीचे आपको एक ऑप्शन और दिख रहा होगा वेरीफाई एंड आधार नंबर। तो सिंपली से इसी verify and, and Aadhaar number पे आपको क्लिक कर लेना होगा।
One hour later.
Click करने का नेक्स्ट कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगी। तो आपको सिंपली से क्या करना होगा, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इंटर आधार नंबर। तो सिंपली से आप जिस भी आधार कार्ड का जानना चाहते हो कि उसमें कौन सा नंबर रजिस्टर्ड है, तो सिंपली से उस आधार कार्ड का नंबर आप यहाँ पे एंटर कर दो। एंड नेक्स्ट यहाँ पे आपको ऊपर कैप्चा देखने को मिल रहा है, तो सिंपली इस बॉक्स में आप कैप्चा भर दो। तो जैसे ही आप ये दोनों चीज़ इंटर कर लोगे तो सिंपली से नीचे आपको एक बटन दिख रहा होगा प्रोसीड एंड वेरीफाई आधार, तो सिंपली से आपको इस पर क्लिक कर लेना होगा। क्लिक करने का नेक्स्ट दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगी। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि जो भी आधार कार्ड नंबर आप डाले हो यहाँ पे एग्जिस्ट बता रही है। उसके जस्ट नीचे आप देख रहे हो एज बैंड, तो यहाँ पे आपको टेन टू ट्वेंटी ईयर्स के बीच में यहाँ पे एज बता रही है। एंड, um, जेंडर यहाँ पे आपको मेल बता रही है एंड बिहार स्टेट बता रही है। सिंपली से आप उसके जस्ट नीचे देख सकते हो मोबाइल नंबर यहाँ पे मेरे सामने विजिबल है बट लास्ट थ्री डिजिट। तो इसके पीछे एक कारण सिंपली से है कि कुछ प्राइवेसी एंड कुछ रीजंस वगैरह होते हैं जिस कारण से यहाँ पे आपको फुल नंबर देखने को नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे आपके जो फ़ोन का लास्ट थ्री डिजिट रहेगी, जो भी आपके इस आधार के कार्ड के साथ रजिस्टर्ड है, उस फ़ोन की लास्ट थ्री डिजिट आपको यहाँ पे विजिबल होगी। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपने कौन सा नंबर ऐड किया होगा।
तो दोस्तों अगर अभी तक आप वीडियो में बने हुए एंड जो जो स्टेप्स वगैरह मैंने बताया, अगर आपने उसे अच्छी तरह से ऑब्जर्व किया, अच्छी तरह से उसे अगर देखा एंड सेम स्टेप को अगर आप फॉलो करते हो तो आप आसानी से जान सकते हो कि आपके आधार कार्ड में कौन सा नंबर रजिस्टर है, कौन सा नंबर ऐड है। एंड साथ ही दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को आप लाइक कर देना एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी आप प्रेस कर देना। एंड दोस्तों अगर आपके मन में कोई और क्यूरी है, कोई और सवाल है तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में आप मुझे कॉमेंट करके पूछ सकते हो एंड डेफिनेटली मैं उसका आंसर एंड उसका सॉल्यूशन लेके नेक्स्ट वीडियो में आऊंगा। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, इसी तरह के वीडियो के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।